yash babu news, खबरें सुपरफास्ट। yash babu news.
कांग्रेस प्रत्याशी Ashok Arora को उस वक्त बड़ी कामयाबी मिली जब थानेसर विधानसभा क्षेत्र के हजारों बाजीगर समाज के लोगों ने उन्हें अपना समर्थन दिया। इसको लेकर गांव दबखेड़ी में एक सम्मेलन का आयोजन कर हजारों बाजीगर समाज के लोग जुटे और Ashok Arora को समर्थन दिया।
आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने रविवार को अपने इस्तीफा देने की घोषणा कर दिल्ली समेत पूरे देश को चौंका दिया। एक फर्जी केस में पाँच महीने बाद जेल से बाहर आने के बाद पार्टी मुख्यालय पर कार्यकर्ताओं और जनता को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अगले दो दिन बाद मैं मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने जा रहा हूं और जब तक जनता अपना फैसला नहीं सुना देगी कि मैं ईमानदार हूं, तब तक सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा।
जिला पुलिस विधानसभा चुनाव को लेकर पुलिस अलर्ट मोड पर है। पुलिस अधीक्षक वरुण सिंगला के दिशा निर्देशानुसार विधानसभा चुनाव के मद्देनजर थाना शाहबाद एरिया में फ्लैग मार्च निकाला गया। पुलिस अधिकारियों के नेतृत्व में पुलिस टीम व सीआईएसएफ की टुकड़ी ने आम नागरिकों को शांतिपूर्ण, निष्पक्ष एवं स्वतंत्र रूप से चुनाव प्रक्रिया में पुलिस का सहयोग करने की अपील की।
करनाल में भाजपा प्रत्याशी जगमोहन आनंद ने कहा कि भाजपा की जन कल्याणकारी नीतियों से प्रदेश का हर वर्ग खुश है और प्रदेश की जनता ने तीसरी बार भी भाजपा की सरकार बनाने का मन बना लिया है। भाजपा की एकमात्र ऐसी पार्टी है जिसने हमेशा प्रदेश की जनता का भला चाहा है। भाजपा ने पिछले दस वर्षों में प्रदेश में इतने विकास कार्य करवाए हैं जितने आज तक पिछली सरकारों ने कभी नहीं करवाए।
रीढ़ की हड्डी से संबंधित रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए न्यूरो सर्जन डॉक्टर हिमांशु जैन ने गांव बकाली में फ्री मेडिकल कैंप लगाया। डॉक्टर संजय शर्मा के नेतृत्व में उन्नीस सौ सैंतालीस वो कैंप आयोजित किया गया। कैंप में एक सौ अड़तीस रोगियों को परामर्श, checkup, blood sugar, pulse rate व परामर्श दिया व फ्री दवाइयां दी गईं।
yash babu news, खबरें सुपरफास्ट। yash babu news.